नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि Omeca DSR Capsule का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, Omeca DSR Capsule को कैसे लेना चाहिए और Omeca DSR Capsule की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, Omeca DSR एक ब्रैंड नेम है Omec-DSR Capsule के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Omec-DSR Capsule के अंदर सौल कंपोजिशन इसो में प्राजोल 40 mg और डोमपेरिडोन 30 mg होता है Omec-DSR Capsule पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है Omec-DSR Capsule का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने पर और उल्ती आने का मन होने पर Omec-DSR Capsule का उप्योग किया जाता है Omeka DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है. जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है. इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Omeka DSR Capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है. ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है. इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो. इसलिए आपका Dr. Omeka DSR Capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा Omeka DSR Capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger Ellison syndrome को treat करने के लिए भी Omeka DSR Capsule का उपयोग किया जाता है. Jolinger Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Omeka DSR Capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Omeka DSR Capsule की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा Omeka DSR Capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक Omeka DSR Capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Omeka DSR Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मेगनेशियम की कमी हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Omeka DSR Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार Omeka DSR Capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अं साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अब हम डिसकस करेंगे की Omeka DSR Capsule को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है. आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Omeka DSR Capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते है Omeka DSR Capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए. Omeka DSR Capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Omeka DSR Capsule का सेवन करना recommended नहीं है. लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Omeka DSR Capsule को लेने की सला दे सकता है. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज व सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Omeka DSR Capsule से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.